नमस्कार दोस्तो, Mental Health Thinker मैं फिर एक बार आपका मेश्वागत करता हूँ और अब हम बात करने वाले हैं स्रीमद पगवद गीता के बारे में जी हाँ दोस्तो ये बुक को आप देख रहे हैं ये बुक स्रीमद पगवद गीता है जो कि 5000 साल पहले भगवान सीकृष्ण ने अरजुन को जब वो युद्ध के मैदान में अपने स्वजन को देख करके ये बोलता है कि मैं युद्ध नहीं करूंगा तब उसको वो डिप्रेशन की स्थिती से बाहर निकालने के लिए पगवान उसके साथ जो 700 स्लोखों में जो बात करते हैं उसको स्रीमद पगवद गीता के नाम से हम जानते हैं दोस्तों मैं ये बात आपको बताना चाहता हूँ कि स्रीमद पगवद गीता का जब मैंने पठन किया जो कि mental health के जो issue से उसको address करता है मैं इसको बोलू कि ये spiritual book तो ही है इसके साथ सा स्रीमत भगवत गीता मानस सास्त्रिय ग्रंथ भी है भगवान ने मनुश्य के जीवन में होने वाली उत्पन होने वाली सभी प्रकार की समश्याओं को त्यान में रखते हुए उसको उस समश्याओं से कैसे निजात पाना है और कैसे समश्याओं को हरा कर जीतना है उसके बारे में उप्देश दिया है पूरी भगवत गीता का एक-एक सब्ध मानस स्वास्ता को अच्छा करने वाला है पर जब हमको डिटेल में बात करना है तो एक-एक स्लोग को ले करके आगे बढ़ना चाहिए मैं आग चेप्टर टू जो कि सांखियोग के नाम से प्रसित है उसके फौर्टिंथ जो चौदा नंबर का उसका जो स्लोग है उसके उपर बात करने वाला हूँ इस लोग में भगवन पार्थ को बोलते है कि हे पार्थ ठंडी गर्मी शुख दुख देने वाले इंद्रियों के विशय के साथ संसर्क से उपन होने वाले जो भी संयोग है वो उद्पत्ति और विनास्चिल है वो अनित्य है उसको तु सहन कर भगवान का कहने का तात पर यह है कि तुमारे जीवन में जो भी सुख दुखार आया है जो भी बुरे इंसिडन्ट हो रहे है या अच्छे इंसिडन्ट हो रहे है यह सब असत है असत मतलब यह ठहरने वाले नहीं है यह समय बदलने वाला है हम सब कानुबव है कि हमारे जी समय एक मरहम के तोर पर देता है भगवान इस लोग के द्वारा हमको बोल रहे है कि जो भी तेरे जिवन में मुसिबत आई है या जो भी अपी जो संजोग निर्मान हुए है तो उसको सहन करो वो बदल जाएगे और हमने सबने अनुभाव भी किया है कि हमेशा परिष्टितिय एक जैसी नहीं रहती है अगर सुख है अगर हम अभी प्रसन हो रहे है किसी चीज को ले करके किसी व्यक्ति को ले करके किसी परिष्टिति को ले करके अगर हम आनंदित है तो वो परिष्टिति भी ज्यादा देर नहीं रहती है उसी तरह अगर किसी परिष्टिति या व्यक जीवन के समस्याओं से जूज रहे हम सपी लोगों को कृष्ण चैप्टर दो में बहुत ही ब्लंटली ये बात कह रहे हैं कि तुम्हारे जीवन में जो भी समस्याओं उसका तु सामना कर दूसरा भगवन शुरुवात में कृष्ण बोल रहे हैं कि ठंडी गर्मी हम देखते ह है कि समर में जब बहुत ज्यादा घर्मी बढ़ती है उस वक्त वो घर्मी को भी सहन नहीं करता रहे हैं भगवान बोल रहे हैं कि जिस तरह ठंडी के बाद गर्मी और घर्मी के बाद ठंडी आती है वाता वरण में उसी प्रगार सुक के बाद दुख का आना काफी बार माय के आवरण के कारण अनिवारिय होता है पर हमको इससे हारना नहीं है भारत में सबसे ज्यादा सुसाइड हो रहा है यूज सुसाइड कर रहा है भारत का बड़ी जिंता का विशय है पर पगवान दुसरे ध्याय के 40th नंबर के श्रोप के द्वारा हमको बोलते है कि जो भी पर रिष्टी थी है उससे तु लड़ उसको सहन कर समय बदल जाएगा नमस्कार दोस्तों जैशी कृष्णा